जय हिंद। इस वीडियो में हम ट्रांसफार्मर के बारे में A to Z समझेंगे कि ये ऊपर वाला एक्सपेंशन टैंक क्या होता है, ये मेन टैंक क्या होते हैं, ये रेडिएटर क्या होते हैं, सब बुशिंग क्या होती है, अंदर का कोर नरम लोहा का होना चाहिए या सिलिकॉन स्टील का होना चाहिए, वाइंडिंग डबल होनी चाहिए या सिंगल होनी चाहिए, ईडी करंट क्या होती है, इसमें लोहा हानि, उष्मा हानि, कॉपर हानि यानी लॉसेज ऑफ ट्रांसफार्मर, इस सब के बारे में हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट समझेंगे। ट्रांसफार्मर के ये मेन पार्ट्स होते हैं, आप इनको समझ गए तो कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेन टैंक की। मेन टैंक जो होता है खाली होता है, एक पूरा ऊपर से इसमें खाली होता है, इसी के अंदर ट्रांसफार्मर के हर एक पार्ट पुर्जा को रखे गए रहते हैं। इस टैंक में मेनली तीन चीजें होती हैं, एक होता है कोर और उसके बाहर की गई रहती है वाइंडिंग और उसमें भरा होता है नेफ्था ऑयल यानी तेल। अब इसके बारे में हम समझते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं ट्रांसफार्मर का कोर क्या होता है। देखिए जो कोर होता है, कोर का मतलब मध्य भाग एकदम बीच का। ये कोर जो होता है वो नर्म लोहा का अमूमन बनाया जाता है और ये कोर होता है उसको मोटा किया जाता है, लेकिन एक ही लोहा लेकर मोटा नहीं करते हैं। जैसे यहां देखेंगे तो ये जिस पर मेरा मार्कर चल रहा है यही है आपका कोर, लेकिन एक खड़ा लोहा नहीं लेते हैं, इतना बड़ा खड़ा सा खड़ा लोहा लेंगे तो दिक्कत हो जाएगा। उस कोर को मोटा करने के लिए पतला पतला पत्ती लिया जाता होगा। बचपन में आप ट्रांसफार्मर को खोल के इससे बहुत खेले होंगे, आप देखे होंगे ऐसे पत्तियों को लिया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है? तो इसके लिए इसमें ईडी करंट ना उत्पन्न हो, इस तरह की कई चीजों इसमें मायने रखती है, वो अभी हम बताएंगे आपको लॉसेज ऑफ ट्रांसफार्मर में। तो ऐसे ऐसे ब्लेड को जोड़ के आपस में आप देखे होंगे एक मोटा सा कोर तैयार कर लिया जाता है। अब ट्रांसफार्मर में अगर जहां कहीं भी खाली जगह होगा वहां एक एक्स्ट्रा करंट उत्पन्न हो जाता है, उसे हम कहते हैं ईडी करंट। उस ईडी करंट को बचने के लिए इसमें खाली जगह ना देने के लिए इसके ऊपर बार्निश का लेप लगा दिया जाता है। आप देखेंगे एक लेप लगा दिया जाता है, वह लेप इस पर उत्पन्न होने वाली एक्स्ट्रा करंट यानी ईडी करंट को कम करता है और इसी लेप को लगाकर इसे आपस में जोड़ के इस कोर को मोटा कर लिया जाता है और इस प्रकार इस कोर को मोटा कर लिया गया। अब ये कोर एक बड़ा सा शकल ले लिया, लेकिन वो कई सारे पत्ती यानी ब्लेडों से मिलकर बना हुआ है। तो ये हो गया आपका कोर। अब इस कोर के ऊपर कॉपर यानी तांबे के तार से वाइंडिंग की जाएगी। वाइंडिंग मतलब उसमें लपेटा जाएगा और ये वाइंडिंग दो परत की होती है। अब दो परत की वाइंडिंग देखिएगा ध्यान से, ये बाहर वाली वाइंडिंग हो गई, एक अंदर वाली वाइंडिंग हो गई, यानी दो परत लगा रहता है। उस दो परत के बीच में आपका देखेंगे एक इंसुलेटर का लेप लगाया जाता है, कागज टाइप का होता है, उससे लगा दिया जाता है। वो जो होता है वो प्राइमरी वाइंडिंग यानी एक परत को सेकेंडरी वाइंडिंग यानी दूसरी परत के वाइंडिंग से अलग करता है। तो कहेगा क्या दोनों वाइंडिंग आपस में ज्वाइंट होते हैं? नहीं। वाइंडिंग कहां किया जाता है? तो कोर के ऊपर किया जाता है। कोर किसका बना होता है? तो नर्म लोहा का। क्या एक ही टुकड़ा होता है? नहीं, छोटे छोटे ब्लेडों से बनाया जाता है। हालांकि नर्म लोहा से ज्यादा अच्छा होता है सिलिकॉन स्टील, ये अभी हम बताएंगे जब आपको हिस्टेरिसिस लॉस बढ़ाएंगे, जब लॉसेस ऑफ ट्रांसफार्मर में तब। अब इस कोर के ऊपर ये जो वाइंडिंग लपेटी गई है इसको उठा के इस टैंक में भर दिया जाता है। अब इस टैंक में भरेंगे और ट्रांसफार्मर को चालू करेंगे और ट्रांसफार्मर जब फुल लोड पे होगा तो इसे थोड़ा गर्म हो जाएगा। और इसमें देखिए खाली जगह से तो हमको बचना है, खाली जगह से बचने के लिए हम इस पर बार्निश लगाए थे और आप इसको उठाकर इस पूरे कोर को, कोर के ऊपर वाइंडिंग है उसको पूरा उठा के इस टैंक में डालेंगे तो खाली जगह तो बहुत हो जाएगा और खाली जगह छोड़ना नहीं है वरना ईडी करंट हो जाएगा और ईडी करंट खुद ओरिजिनल करंट का विरोध करती है। तो ईडी करंट को हटाना है तो जगह को खाली नहीं छोड़ना है, जगह खाली ना छूट जाए इसलिए जो मेन टैंक होता है इसमें तेल भर दिया जाता है। ये बहुत ही गाढ़ा मिनरल ऑयल होता है जिसे हम नेफ्था तेल कहते हैं। ये तेल मेन टैंक में भरा जाता है इसलिए ताकि इसमें खाली जगह ना बच जाए। जो कोर था उसके बगल में जो वाइंडिंग की गई थी उसके बीच में खाली जगह नहीं भरना चाहिए। ये जो तेल होता है ये डायरेक्ट आप मेन टैंक में नहीं भर सकते हैं।
अब देखिए जब ट्रांसफार्मर ज़्यादा हीट होने लगता है ना, तो इसमें हम लोग डबल टैंक का यूज करते हैं। देखिए ये जो हो गया ये तो मेन टैंक हो गया। इस मेन टैंक के ऊपर एक छोटा सा टैंक लगाया जाता है, ये दोनों टैंक आपस में जुड़े रहते हैं। इस छोटे से टैंक को कंजर्वेटर टैंक या एक्सपेंशन टैंक कहते हैं। यह बहुत ही जरूरी है ट्रांसफार्मर में, ये नहीं रहेगा तो ट्रांसफार्मर ब्लास्ट कर जाएगा। क्यों? क्योंकि जब ट्रांसफार्मर बहुत ज्यादा देर तक चलता है या फिर ओवरलोड हो जाता है तो इसके अंदर हीट उत्पन्न होता लगता है, उष्मा, और इस वजह से ये तेल खौलने लगता है। अब आप बताइए दूध खोलेगा तो ऊपर उठेगा कि नहीं? अब आप बताइए ये मेन टैंक जो है, इस मेन टैंक को तो लोहे से वेल्डिंग करके पूरा बंद कर दिया गया, और खोल के ऊपर उठेगा तो फाड़ देगा मेन टैंक को, ब्लास्ट कर जाएगा ट्रांसफार्मर पूरा। तो ट्रांसफार्मर ब्लास्ट ना करे इसलिए इसमें एक छोटा सा ऊपर और टैंक जोड़ दिया जाता है और उसे मेन टैंक से सप्लाई जोड़ दी जाती है। और इस जो ऊपर वाला जो एक्सपेंशन टैंक है, इस टैंक को हमेशा आधा भरा जाता है, पूरा नहीं भरा जाता है। अब आधा क्यों भरा जाता है समझिए, इसीलिए आधा खाली जगह छोड़ दिया जाता है कि ओवरलोड होने पर जब तेल गर्म होगा तो ऊपर उठेगा, तो इसे ऊपर उठने के लिए जगह रहना चाहिए ना, तो जगह बनाने के लिए आधा भरा जाता है। तो आप कहेंगे कि पूरे का नहीं छोड़ दिया ससुरा, खाली का नहीं छोड़ दिया। तो देखिए कभी कभी जब तेल की कमी होने लगती है, मान लीजिए ट्रांसफार्मर 6-7 महीने से मेंटेनेंस नहीं हुआ है तो उसका कुछ तेल उड़ जाता है। अब तेल उड़ जाएगा तो इसमें तो तेल का लेवल नीचे आ जाएगा, और तेल का लेवल नीचे आया तो खाली जगह हो जाएगा, खाली जगह में ईडी करंट उत्पन्न हो जाएगी, तो फिर उस खाली जगह को कौन भरेगा? तो ये एक्सपेंशन टैंक में जो एक्स्ट्रा तेल भरा है वो जाके उसमें चला जाएगा और खाली जगह होने नहीं देगा, वरना ईडी करंट आएगी तो ट्रांसफार्मर फुल कैपेसिटी से वर्क नहीं कर पाएगा। अब समझिए जब ट्रांसफार्मर का तेल गर्म हुआ था तो एक्सपेंशन टैंक में गया था, तो एक्सपेंशन टैंक की हवा बाहर चली गई, कोई दिक्कत नहीं हुआ। लेकिन जब वो नीचे जाएगा, जब ट्रांसफार्मर बंद होगा या लोड कम होगा तो नीचे जाएगा तो तेल तो नीचे आ जाएगा। जब तेल नीचे आएगा तो इसमें वापस हवा भरने लगेगी। हवा जब भरेगा तो दिक्कत शुरू, हवा के अंदर नमी होती है। हम जब सांस छोड़ते हैं ना तो हमारे फेफड़ा से कुछ नमी पानी निकलता है, जो ठंड के दिन में भाप की तरह दिखने लगता है, गर्मी में नहीं दिखता लेकिन निकलता जरूर है। वो ससुरा पनिया इसमें घुस जाएगा तो दिक्कत कर देगा, पानी नहीं घुसना चाहिए। तो उसको रोकने के लिए यहां पर एक ब्लू कलर का देखेंगे ब्रीदर लगा दिया जाता है। अब ये ब्रीदर क्या करता है, ब्रीदर को हमेशा एक्सपेंशन टैंक के ऊपर लगाया जाता है, इस तरह से एक्सपेंशन टैंक के ऊपर लगाया जाता है। ब्रीदर का कलर अमूमन ब्लू कलर का होता है। ये जो ब्रीदर है, यहां पर ब्रीदर को बड़ा कर दिए हैं, इसी ब्रीदर को यहां पर लगा दिया जाता है। इसके अंदर भरा होता है सिलिका जेल। सिलिका जेल क्या होता है, आप देखे होंगे, आप लैपटॉप खरीदने जाइए या कुछ भी खरीदने जाइए, उसके अंदर एक इस तरह सा पैकेट मिलेगा आपको जिसके अंदर भरा होता है सिलिका जेल। ये क्या करता है, ये हवा में जो भी नमी है ना उसको सोख लेता है। अब मान लीजिए आपका लैपटॉप का बैग है, उसमें एक तो इसको डाल दिए, बैग में जितनी भी हवा जाएगी, हवा तो रुकती नहीं एक जगह, घूमते रहेगा, जितना घूमेगा जैसे जैसे टकराएगा उससे सोख लेगा, जहां टकराएगा सोख लेगा, जहां से सोखेगा वहां की हवा हल्की हो जाएगी तो भारी वाला उधर जाएगा, कहेगा कहां गया कहां गया, ओकरो सोख लेगा पूरा। तो इसीलिए ये बैग वगैरह में डाल दिया जाता है। कई तो समझता है सभी लैपटॉप का पार्ट है, इसको बहुत दिन तक संभाल के रखे रहता है सब। तो देखिए यही होता है सिलिका जेल। तो इसको सिलिका जेल इसमें भर दिया जाता है। अब जब इसमें आप सिलिका जेल भर दिए हैं और जब इसका तेल नीचे जाएगा तो हवा इसमें भरेगी, हवा भरेगी तो किसको पार करके जाएगी, सिलिका जेल को पार करके जाएगी। और सिलिका जेल क्या करेगा, उसके अंदर की नमी सोख लेगा। लेकिन एक खराबी सिलिका जेल की, सिलिका जेल जो होता है ना वो धूल कण को नहीं सोख पाता है और ट्रांसफार्मर हमेशा सड़कें पर लगा दिए, धूल धक्कड़ उड़ने लगता है। अब इन धूल को सोखने के लिए क्या किया जाता है कि इस ब्रीदर के नीचे एक और एक्स्ट्रा सा कटोरी टाइप का बना दिया जाता है जिसमें हम लोग तेल भर देते हैं, ऑयल भर देते हैं। ये ऑयल क्या करता है, धूल को चिपका लेता है और ऊपर का सिलिका जेल किसको चिपका लेगा, नमी को, यानी जो मॉइस्चर है, ह्यूमिडिटी, उसको चिपका लेगा और केवल प्योर हवा अंदर जाएगी और बाकी नमी बाहर रह जाएगी। पूछेगा कि आपका ये जो ब्रीदर होता है ये कहां लगाया जाता है, तो हमेशा याद रखिएगा ब्रीदर मेन टैंक में नहीं लगेगा और ये कहां लगेगा, एक्सपेंशन या कंजर्वेटिव टैंक के बाहर लगा रहता है।
कंजर्वेटिव टैंक हमेशा आधा भरा होना चाहिए। ब्रीदर में कितने चीज का यूज करते हैं, तो दो चीज का, एक सिलिका जेल, और सिलिका जेल के नीचे में देखिएगा ऑयल लगा होता है, ये ऑयल ये क्या करता है, धूल कण को रोकता है और सिलिका जेल नमी को रोकेगा। अब ये ट्रांसफार्मर है, ये मेन टैंक है, ये एक्सपेंशन टैंक है, ये ब्रीदर है। अब आप कहेंगे इस मेन टैंक में तेल किधर से भरा जाता है, तो तेल इस एक्सपेंशन टैंक के ऊपर खाली जगह होता है, इसी में से तेल भरा जाता है और ये मेन टैंक में जाता है। कभी टैंक को खाली करना पड़े तो क्या इसे ट्रांसफार्मर उलाट के खाली करिएगा, भारी होता है, तो नीचे से एक वाल्व दिया रहता है, उसको खोलिएगा ना ढक्कन को तो सब तेल बाहर फेंक देता है। अब समझिए ये ट्रांसफार्मर को हम चालू कर दिए, मान लिया कि ट्रांसफार्मर में हीट ज्यादा हो गया, ओवर हीटिंग हो गई, भड़कने वाला है, तो जरूरी ये है ना कि एक तो एमसीबी की तरह इसमें भी लगा है, बंद कर दे ट्रांसफार्मर को, ज्यादा हीट होना तो धाए से बंद कर दे। अब इसके लिए क्या किया गया, तो इसके लिए लगाया गया बुकुज रिले। ये एक मशीन है बुकुज रिले। बुकुज रिले में जो स्विच होता है ना उसको दाबना नहीं पड़ता है। ये एक ऐसा मशीन होता है ट्रांसफार्मर में जिसको इलेक्ट्रिक से कोई मतलब नहीं है। इसके अंदर एक स्विच होता है और वो स्विच को दबाने की क्षमता पारा में भर दिया जाता है, नीचे पारा रख दिया जाता है, स्विच ऊपर, जहां ज्यादा गर्मी होगा पारा जो होता है मरकरी गर्म होकर ऊपर के स्विचवा को दाब देगा और जैसे दाबेंगे ट्रांसफार्मर की सप्लाई कट जाएगी। तो बुकुज रिले जो होता है ना ट्रांसफार्मर में अलार्म बजा देता है और ज्यादा हीट हो गया तब वो क्या कर देता है, ट्रांसफार्मर की सप्लाई को काट देता है। अब कहेगा ये बुकुज रिले में कैसे स्विच का प्रयोग होता है, तो बुकुज रिले में मरकरी यानी पारा स्विच का प्रयोग होता है। दूसरा, बुकुज रिले को कहां लगाया जाता है, तो याद रखिएगा बुकुज रिले को हमेशा जो एक्सपेंशन टैंक है और जो मेन टैंक है इनके बीच में लगाया जाता है बुकुज रिले को, ये हमेशा याद रखिएगा। जैसे यहां देखिए मेन टैंक है और ये आपका एक्सपेंशन टैंक या कंजर्वेटर टैंक है, तो उसके बीच में हम लगाते हैं बुकुज रिले, इसमें पारा यानी मरकरी स्विच का प्रयोग होता है। अतः बुकुज रिले सेफ्टी के लिए है। देखिए भैंस को हम लोग बांधते हैं खूंटा में सेफ्टी के लिए कि भैंस भागे नहीं, कभी कभी ससुरा खूंटवे उखड़ जाता है, अब क्या करिएगा, यही होता है। हम तो सेफ्टी के लिए लगाए थे बुकुज रिले, कभी ससुरा बुकुज रिले जो है खराब हो जाता है, अब तो इसको भड़कने से कोई नहीं रोक सकता है और पब्लिक की जान चली जाएगी, भड़क जाएगा बीच बाजार में ट्रांसफार्मर। तो इसके लिए एक सेकेंड चीज को लगाते हैं जिसे हम लोग कहते हैं एक्सप्लोजन वाल्व या एक्सप्लोजन वेंट। ये एक लंबा पाइप की तरह होता है, आप यहाँ इमेज में देखिएगा एक लंबा पाइप की तरह इसे निकला हुआ है। ये क्या किया जाता है, जब ट्रांसफार्मर में बहुत हीट होने लगता है और तेल पूरा खोल जाता है, इसका तेल खोल के भाग गया रहता है एक्सपेंशन वाल्व में, एक्सपेंशन टैंक में। अब एक्सपेंशन टैंक में भी जगह नहीं है, वो भी ससुरा फटने वाला है, तो इसको क्या करते हैं, ई पाइपवा में तो कुछ तेल इस पाइप में भाग जाएगा और इसका जो मुंह होता है इसको कमजोर धातु का बनाते हैं कि ये फट जाए और तेल इधर से निकल जाए ताकि दुर्घटना ना हो। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, एक्सप्लोजन वाल्व या एक्सप्लोजन वेंट। आजकल के नए ट्रांसफार्मर में इतना बड़का धोधड़ नहीं दे रहा है, छोटा सा वाल्व दे दे रहा है, जैसे कुकर का सीटी होता है, ज्यादा हीट होगा ना तो उधर से फेंक देगा फिर बंद हो जाएगा। तो वो वाल्व आजकल के नए मॉडल में आ गया है। तो ट्रांसफार्मर में सेफ्टी के लिए बुकुज रिले और लास्ट सेफ्टी के लिए क्या होता है, एक्सप्लोजन वेंट या एक्सप्लोजन वाल्व। देखिए किसी चीज को गर्म करेंगे तो फैलेगा, दूध को गर्म करते हैं तो फैलता है, तो दो रास्ते, या तो फैलने के लिए जगह दे दीजिए, नहीं तो फूंक फूंक के उसको नीचे दबाइए, आदमी फूकने लगता है ना, वही हाल होता है। देखिए ये जो एक्सपेंशन टैंक है ये तो फैलने का जगह देता है, लेकिन कितना अच्छा रहता है कि तेलवा पानी फूंकता है उसी में बैठ के, ट्रांसफार्मर बैठ के फूंको, इतना फुर्सत है किसी को फूकेगा, मार देगा करंट ऊपर फूका जाएगा वो। तो इसके लिए बना दिया जाता है हम लोग कूलिंग ट्यूब या फिर रेडिएटर। ये क्या होते हैं, आप ट्रांसफार्मर में देखिए ये जो साइड साइड में निकला हुआ है ना इतना बड़ा सा, ये इतना बड़ा सा जाली टाइप का जो निकला है ये वाला हिस्सा, ये होता है आपका रेडिएटर, यही ठंडा करता है, इसको हम लोग कूलिंग ट्यूब कहते हैं। लेकिन कुछ कुछ में फैन भी लगे रहते हैं, बाद में बताएंगे। ये कूलिंग ट्यूब क्या होते हैं सर, देखिए ये ना होता है छोटे छोटे नली के होते हैं सर, ये छोटे छोटे ट्यूब जो होते हैं सर बहुत ज्यादा होते हैं सर, बहुत ज्यादा संख्या में छोटे छोटे ट्यूब को आपस में जोड़ दिया जाता है और इसका सब कनेक्शन ऊपर से दिया जाता है।
देखिए इस मेन टैंक का जो ऑयल होता है गर्म होता है, तो गर्म होकर इसमें जाने लगता है, और जब इसमें जाता है तो इस छोटे छोटे टैंक से, छोटे छोटे ट्यूब से नीचे गिरने लगता है, और ये धीरे धीरे नीचे गिरता है और एकदम छोटे छोटे ट्यूब से नीचे गिरता है। और ये जो ट्यूब होते हैं ये तो जालीनुमा होते हैं, और बाहर जब हवा लगती है तो उसको ठंडा कर देती है। जैसे थाली में खिचड़ी ले लीजिएगा एक जगह, ठंडा नहीं होगा, तो तनी सा खिचड़िया को साइड में करके फैला दीजिएगा तो ठंडा हो जाएगा। यही काम करता है ये कूलिंग ट्यूब। इधर से गर्म तेलवा को लेके ऊपर से, और जो ट्यूब होते हैं बड़ी ज्यादा संख्या में होते हैं, उस ट्यूब में थोड़ा थोड़ा मात्रा में तेल को गिराता है ताकि तेल का जो एरिया हो कम हो और हवा इस पर मारे तो वो ठंडा हो सके। ठंडा करने वाली मशीन को हम रेडिएटर कहते हैं। तो अतः ये जो ट्यूब है ये रेडिएटर का काम किया। जब ये इधर से गिरेगा तो गिरने के दौरान ठंडा हो जाएगा, और ठंडा होने के बाद फिर अंदर घुस जाएगा, और अंदर जाने के बाद फिर गर्म होगा तो फिर आएगा, इस साइड भी है इस साइड भी है। तो ये जो होता है गर्म होकर ऊपर आता है और फिर इस साइड जाते हैं और रेडिएटर और कूलिंग ट्यूब से ठंडा होकर नीचे आते हैं और फिर अंदर चले जाते हैं। ये प्रोसेस चलते रहता है। इसमें और अच्छा रहता कि यहाँ पर आदमी एक पंखा लगा देता। तो बहुत हैवी पावर के जो ट्रांसफार्मर होते हैं या जो मेन सब स्टेशन पर ट्रांसफार्मर रखे रहते हैं जिनका लोड ज्यादा होता है, उस पर देखिएगा पंखा लगा देता है। ये छोटे छोटे ट्रांसफार्मर पर पंखा नहीं लगाता है जो बाजार में टांग देता है, धोधड़ एकदम ट्रांसफार्मर रहेगा ना एकदम मेन स्टेशन का, तो उस पर लगा देता है आपका फैन। तो ये फैन और ठंडा करने के काम में आ जाता है उसे। तो ये आप कूलिंग प्रोसेस समझ गए ट्रांसफार्मर का। अब समझते हैं ट्रांसफार्मर से हमको सप्लाई कैसे मिलती है। तो देखिए ट्रांसफार्मर में बहुत हाई वोल्टेज आया रहता है, तभी आपको दूर तक करंट भेजना है तो आप हाई वोल्टेज पे ही भेज सकते हैं। तो बिजली घर उतना दूर है तो हाई वोल्टेज पे आता है, और वही हाई वोल्टेज घर में डाल दीजिएगा ना तो भड़का देगा सबको। इसलिए हमको चाहिए टर्मिनल। टर्मिनल का मतलब है जो चारों ओर बांट सके। तो ट्रांसफार्मर के टर्मिनल को हम लोग बुश या बुशिंग कहते हैं। ये जो बुशिंग होती है ट्रांसफार्मर की, ये दो तरह की होती है। एक जो उसमें मेन सप्लाई आती है हाई वोल्टेज वाली, और उससे जो हमारे घरों में जाती है लो वोल्टेज की, तो उसे लो वोल्टेज। तो जो बुशिंग यानी टर्मिनल है, ये जो देख रहे हैं आप टर्मिनल, इसमें आप देखिएगा तो चार चार की जोड़ी में टर्मिनल मिलेंगे, लेकिन इसमें भी देखिएगा तो दो ठो मिलेंगे आपको। देखिए यहाँ ध्यान से, लो वोल्टेज के लिए यहाँ पे आपको मिलेगा। तो जो ट्रांसफार्मर होते हैं हाई बुशिंग वाला, तो वो हाई बुशिंग में क्या होता है, हाई वोल्टेज रहता है, जो छोटा साइज का रहता है उसमें क्या कहते हैं, लो वोल्टेज कहते हैं। LV bushing low voltage के लिए, HV bushing high voltage के लिए। तो ट्रांसफार्मर के टर्मिनल को हम टर्मिनल ना करके।